हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो Class 12th स्टूडेंटों के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12th हिन्दी का महत्वपूर्ण पत्र लेखन को आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, पत्र जो होता है, पत्र लेखन आपके board exam में पूछा जाता है। तो पत्र तो वैसे बहुत सारे हैं, बट मात्र आपको ये दो पत्र लेखन आपको तैयार कर लेना है जो आज के इस वीडियो में ही हम कराएंगे। यदि आपने ये तैयार कर लिया, मैं फिक्स है दावा करता हूं कि इन दोनों में से ही एक आपके board exam में आ जाएगा। तो चलिए वो कौन-कौन से हैं उसको हम जान लेते हैं। मैं यही कहूंगा वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये तो फिक्स है ना ये टॉपिक कि आएगा ही आएगा, इसलिए मैं कह रहा हूं। तो चलिए हम समझते हैं। देखिए, हमने लिख दिया है Class 12th हिन्दी पत्र लेखन। अब वो कौन-कौन से दो इंपॉर्टेंट पत्र हैं जिसे हमें तैयार करना है। देखिए, पहला हमने इंपॉर्टेंट पत्र ले लिया है जो है कि बैंक के शाखा प्रबंधक से ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र। ये मैं कह सकता हूं बहुत ही भी भी आई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको हम अभी समझ लेते हैं, जान लेते हैं, उसके बाद फिर से हम देखेंगे जो है अदर जो टॉपिक है, जैसे दूसरा हमारा जो पत्र लेखन है उसे हम समझेंगे। देखिए, ये पूरा हमने पत्र लिखा हुआ है। एक एक को सबसे पहली बात स्टेप बाय स्टेप क्या हमें करना है ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। समझिए, सबसे पहले आप ऊपर में लिखेंगे क्या, सेवा में, और जैसे ही लिखने के पश्चात आप एक कॉमा देंगे। याद रखें कॉमा देना अनिवार्य है। कॉमा के जस्ट नीचे देख रहे हैं ना, में समाप्त हुआ, उसके जस्ट नीचे फिर से लिखेंगे श्रीमान शाखा प्रबंधक, ठीक है। उसके बाद फिर से बैंक का नाम लिखेंगे, जैसे बैंक ऑफ इंडिया हमने ले लिया है, आप पंजाब नेशनल बैंक भी ले सकते हैं, ठीक है। आप अदर कोई भी ग्रामीण बैंक ले सकते हैं, ठीक है, पोस्ट ऑफिस बैंक ले सकते हैं, कोई भी बैंक आप ले सकते हैं। तो हमने ले लिया है बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, देवरिया यूपी। मेरा, आ, जो जिला है वो देवरिया है, तो मैंने जो ये बैंक किस में पड़ता है, देवरिया में पड़ रहा है, ठीक है, देवरिया जिले में, और उसके बाद किस राज्य में, तो यूपी में पड़ रहा है। तो इतनी बात आप लिख देंगे, बैंक का नाम, जिले का नाम और अपना राज्य का नाम लिख देंगे, ठीक है। हालांकि ये यूपी बोर्ड के लिए मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है, अदरवाइज बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अलग-अलग, आ, राज्यों से देख रहे हैं। मैं उनसे कहना चाहूंगा ना, देखिए टॉपिक है वो चेंज नहीं होता है, ठीक है ना। जैसे ऐसा नहीं है कि बैंक, आ, मैं कह रहा हूं कि बैंक से ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र में सिखा रहा हूं, तो ऐसा नहीं है कि इस राज्य में कुछ अलग लिखा जाएगा, दूसरे राज्य में कुछ अलग लिखा जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेटर तो सेम टू सेम ही ना होता है।
ठीक है, अदर बहुत सारे राज्य हैं तो उसमें क्या है ना, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर आ, ये यूपी बोर्ड के लिए है, ये एमपी बोर्ड के लिए है, ये झारखंड बोर्ड के लिए है कि नहीं है, ठीक है, छत्तीसगढ़ बोर्ड के लिए है कि नहीं है, ठीक है, बहुत सारे पूछते हैं। मैं उनसे यही कहता हूँ, अरे भैया थोड़ा बहुत सिलेबस में चेंजिंग हो सकता है, पर अदर सभी टॉपिक तो सेम टू सेम है ना। जैसे फिजिक्स है, फिजिक्स में अब मान लेते हैं कुलाम का नियम है, अब ऐसा नहीं है कि कुलाम का नियम यहाँ पे यूपी में कुछ अलग होगा और मध्य प्रदेश में चले जाए तो वहाँ पे कुछ अलग होगा, ऐसा थोड़ी ना है। तो टॉपिक थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है, थोड़ा बहुत तो अपने तरफ से भी मेहनत करना चाहिए ना कि कौन सिलेबस में मेरा है कौन नहीं है, ये तो आपको थोड़ा सा जिम्मेदारी के साथ आपको पता भी कर लेना चाहिए, ठीक है, समझते हैं। पर यूपी बोर्ड, एमपी बोर्ड ये खासकर मतलब बिहार बोर्ड के छोड़कर अब इस और सभी जो बोर्ड है ना वो लगभग सेम टू सेम होते हैं। 92 मैं कह सकता हूँ 95% जो सिलेबस होता है वो सेम टू सेम ही होता है, ठीक है। देखिए तो मैं क्या सिखा रहा था, मैं यही कह रहा था, सेवा में फिर लिखेंगे नीचे जस्ट आप लिखेंगे श्रीमान शाखा प्रबंधक, फिर से bank of India Deoria Uttar Pradesh. इतनी बात लिखने के पश्चात ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये अगर नहीं लिखे तो आपका नंबर कट जाएगा, जो है विषय। विषय आप लिखेंगे तो नंबर मिलेगा, नहीं लिखेंगे नहीं मिलेगा। विषय बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए विषय में क्या लिखा गया है, ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र, ठीक है। तो ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र इतना आप लिख देंगे, क्योंकि हमें ऋण लोन लेने के लिए ही पत्र लिखना है, तो ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र हमने लिख दिया। अब आता है कि सर क्यों विषय इतना इंपॉर्टेंट है लिखना। देखिए बात यह है ना, लेटर देखिए पहले के ज़माने में क्या होता था, अभी तो लेटर नहीं है, अभी तो मतलब ईमेल द्वारा सब कुछ हो जा रहा है, फिर भी कहीं कहीं जो क्या है लेटर ही लिखा जा रहा है, पत्र ही लिखा जाता है। जैसे बैंक में आप जाएंगे तो बैंक में पत्र ही लिखा जाएगा। तो क्या होता है ना कि बैंक के पास बहुत सारे पत्र लिखे गए होंगे, आप ही थोड़ी ना है कि एक लोन के लिए बहुत सारे लोग हैं ना, तो इसीलिए जो पत्र होता है उसमें विषय आप लिख देंगे तो सबसे पहला फोकस जो पढ़ने वाले होंगे उनके पास यही होगा कि विषय पढ़ लें कि किस चीज़ के लिए, इतना पढ़ने का समय नहीं है, तो वो सिंपल से जाएंगे आपके विषय पढ़ लेंगे कि आपने किस चीज़ के लिए पत्र लिखा है। तो आपने बता दिया ऋण प्राप्ति होते हुए आवेदन पत्र, वो समझ गए कि ऋण के लिए आपने आवेदन लिखा है, वो अपना जल्द से जल्द उसको कंप्लीट करके भेज देंगे, समझ रहे हैं ना। तो इससे क्या हो जाता है, विषय लिखने से एक शब्द में आपने ये सब कुछ एक वाक्य में लिख दिया तो इससे समझ में आता है, ठीक है, और जल्दी जल्दी काम होता है, इसलिए विषय लिखना अनिवार्य होता है, तो आप लिख लेंगे। विषय लिखने के पश्चात जस्ट इसके नीचे, ठीक है, समझ रहे हैं ना, सेवा में फिर से इसके नीचे, फिर से आप फिर से सेवा में के नीचे लिखेंगे विषय, ठीक है, उसके जस्ट नीचे महोदय, उसके बाद लिखेंगे सविनय निवेदन है कि, महोदय सविनय निवेदन है कि मैं अब देखिए लोन आप बहुत तरीके के बहुत सारे कारण से लिख सकते हैं, फसल के लिए लिख सकते हैं, खेती के लिए लिख सकते हैं, पढ़ाई के लिए लिख सकते हैं, बहुत सारे हैं। ये आपको लिखना है कि किस पे हमें चाहिए लोन, ठीक है। तो मैंने पढ़ाई के संबंध में लिखा है, तो मैंने लिखा है सबने निवेदन है कि मैं 2022 में गोरखपुर विश्वविद्यालय से बीए की बीए प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की है। मतलब आपने, मैंने क्या लिखा कि मैंने 2022 में जो गोरखपुर विश्वविद्यालय है वहां से बीए, ठीक है, बीए की प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण की है, लेकिन अभी तक हमें कोई भी रोजगार नहीं मिला है, ठीक है। हमें सूत्रों से यह पता चला है कि विभिन्न ऋण योजनाओं के अंतर्गत आपको बैंक से, बैंक भी बेरोजगार युवाओं को एक से दो लाख तक का ऋण प्रदान कर रहा है। थोड़ा सा एक बार समझिएगा। देखिए यहाँ से क्या कहा गया, हमने यही बताया ना कि लेकिन अभी तक हमें कोई रोजगार नहीं मिला है। जब हमें रोजगार नहीं मिला है, बीए का हमने डिग्री ले लिया पर रोजगार हमें नहीं मिला है, तो हमने यहाँ से फिर से आप थोड़ा सा बना कर लिखेंगे कि हमें सूत्रों से यह पता चला है कि विभिन्न ऋण योजनाओं के अंतर्गत विभिन्न ऋण योजनाएं जो है, ठीक है, लोन लेने की योजनाएं होती हैं, तो उनके अंतर्गत आपको आपका बैंक भी बेरोजगार युवाओं को एक से दो लाख तक का ऋण प्रदान कर रहा है, ठीक है। अतः आपसे निवेदन है कि आवश्यक दस्तावेज भरकर हमें भी ऋण प्रदान करने का कृपा करें, ठीक है, ताकि हम कोई व्यवसाय कर सके। ये आपका हो गया। और यहाँ से लिख देंगे दिनांक, दिनांक है 30 दिसंबर 2023। इतनी बात आप समझ गए होंगे। तो दिनांक मैंने 30 दिसंबर 2023 लिख दिया, आप कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी, मतलब जिस दिन आप दिमाग दि, आ, ये पत्र लिख रहे हैं उस दिन का डेट आप लिख देंगे, समझ रहे हैं ना। मैंने तो कुछ भी लिख दिया, ठीक है। अदरवाइज उसके जस्ट नीचे आप लिखेंगे प्रार्थी, और प्रार्थी के नीचे आप लिखेंगे नाम अपना लिख देंगे, पता लिख देंगे। और दो ही कलम का, एक ब्लैक का एक ब्लू का, यही दो कलर का यूज करना है, रेड पेन का यूज नहीं करना है। इसमें कुछ ज़्यादा समझाने वाला नहीं है, अगर समझाने वाला होता ना तो मैं बिल्कुल आपको बताता। दो ही चीज़ों का विशेषकर ध्यान देना है। सबसे पहली बात, एक लिखने के स्टेप आपको ध्यान देना है कि किसके बाद कैसे कैसे हमें लिखना है। दूसरा, काट पीट नहीं करना है। ये दो चीज़ें आपने नहीं किया तो आपको फुल नंबर मिल जाएंगे। मैं आशा करता हूँ कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो पहला हमने इंपॉर्टेंट जो पत्र है वो हमने तैयार कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट जो लेटर है, जो पत्र है, उसे हम देख लेते हैं। स्क्रीनशॉट।
आशा करता हूं दोस्तों आपने अच्छे तरीके से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो अब हम देख लेते हैं अपने अगले इंपॉर्टेंट पत्र को। तो देखिए हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट जो पत्र है वो है अपने नगर की सफाई हेतु नगर पालिका के पास एक पत्र लिखना है आपको। देखिए इसको बहुत तरीके से इस पत्र को घुमाकर पूछा जाता है। जैसे कभी कह देगा कि नगर की सफाई हेतु एक पत्र लिखिए, ठीक है, या आपसे कह देगा कि मोहल्ले की सफाई हेतु, या आपसे कह देगा गांव की सफाई हेतु एक पत्र लिखिए, या आपसे कह देगा कि नालियों और नालियों के मरम्मत हेतु पत्र लिखिए, या आपसे कह देगा कि मच्छरों के प्रकोप के लिए एक पत्र लिखिए। तो मच्छर कब आएंगे? जब गंदगी होगी तभी ना आएंगे। तो इस पत्र को बहुत सारे तरीके से घुमाकर लिखा गया है। अगर इन सभी में किसी तरीके से भी घुमाकर लिखे, आप केवल इस तरीके से board exam में आप लिख देंगे, फुल नंबर मिलेंगे। देखिए सबसे पहली बात, ये भी बात आप जानते हैं, देखिए यहाँ पे हमने मिस्टेक किया है, देखिए यहाँ पे कॉमा नहीं दे रहा हमने। देखिए सेवा में लिखने के बाद कॉमा देंगे, जिसके जस्ट नीचे लिखेंगे स्वास्थ्य अधिकारी, सेवा में स्वास्थ्य अधिकारी नगर निगम प्रयागराज उत्तर प्रदेश। आप कुछ भी लिख सकते हैं, प्रयागराज लिखे, लखनऊ लिखे, जहां से आप हैं वहां का आप लिख देंगे, समझ रहे हैं। उसके बाद विषय, विषय आप लिख देंगे मोहल्ले की सफाई हेतु नगर पालिका के पास एक पत्र। मोहल्ला यहाँ पे अगर नगर का है तो यहाँ पे नगर लिखेंगे तो बेटर रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नगर ही लिख दे रहा हूं, ठीक है। बात समझ में आ रहा है ना? नगर कहे नगर लिखेंगे, गांव कहे गांव लिखेंगे, मोहल्ला कहे मोहल्ला लिखेंगे, ठीक है। तो नगर की सफाई हेतु नगर पालिका के पास एक पत्र, उसके जस्ट नीचे विषय बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने बार बार आपसे कह दिया है। उसके बाद नीचे लिखेंगे श्रीमान, ठीक है, श्रीमान मैं इस पत्र के माध्यम से प्रयागराज, अब ध्यान से समझेंगे, मैं इस पत्र के माध्यम से प्रयागराज नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी का ध्यान अपने नगर की गंदगी की ओर लाना चाहता हूं। सिंपल से हमने कह दिया कि इस पत्र के माध्यम से मैं प्रयागराज नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी का जो ध्यान है वो इस नगर के गंदगी की ओर लाना चाहता हूं, ठीक है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि हमारे क्षेत्र में कई दिनों से कोई सफाई कर्मचारी नहीं आ रहे हैं। मतलब हमें ऐसे कहना है ना जिससे उनको दुख भी ना पहुंचे, ठीक है, उन्हें गलत भी एहसास ना हो। वैसे तो अधिकारी को सब पता ही ज्यादातर रहता ही है, ठीक है, कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, बट हमने ऐसा लिखा कि आपको यह जानकर आश्चर्य होगा, ठीक है, आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि हमारे क्षेत्र में क्षेत्र में कई दिनों से कोई सफाई कर्मचारी नहीं आ रहे हैं, ठीक है, जिसके कारण बहुत अधिक गंदगी बढ़ गई है।
ठीक है, उसके बाद देखिए यहीं पे हमने ऐड किया है कि सड़क और नालियों की सफाई न होने के कारण मच्छरों का प्रकोप इस हद तक बढ़ गया है कि मच्छरों का प्रकोप इस हद तक बढ़ गया है। यदि मच्छरों के प्रकोप हेतु नगर पालिका के पास एक पत्र लिखने को कहे तब भी आप यही लिख देंगे तो आपका हो जाएगा। सड़क और नालियों की सफाई हेतु कहे तब भी आप यही लिखेंगे। ठीक है, तो वही हमने लिखा है कि मच्छरों का प्रकोप इस हद तक बढ़ गया है कि, कि दिन का चैन और रात का नींद हराम हो गई है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो जल्द ही पूरा मोहल्ला महामारी के चपेट में आ जाएगा। ठीक है, इतना लिखने के बाद अतः आपसे निवेदन है कि हमें जल्द ही आ, आ, अतः निवेदन है कि जल्द ही सफाई की व्यवस्था करवाएं। इतनी बातों को आपको लिख देना है। इसको तो देखिए, मैंने कहता हूं ना कि जरूरी नहीं कि मैंने जो लिखा वही शब्द सब ऐसा ही आप लिखें, ये जरूरी नहीं है। आप अपने शब्दों में आप लिख सकते हैं, आप स्वयं बुद्धिमान हैं, थोड़ा बहुत तो बनाकर आप लिख ही सकते हैं ना। इन सभी को क्या है, इन सभी को केवल पढ़ा जाता है, समझा जाता है, केवल अपने शब्दों में लिखा जाता है, समझ रहे हैं ना। और ये केवल लाइन आपको स्टार्ट होना चाहिए कि किससे हमें क्या-क्या लिखना है, कैसे हमें थोड़ा सा मतलब आपको जो इसके स्टेप बाय स्टेप है ये आपको पता होना चाहिए। अदरवाइज ये सब तो अपने शब्दों में आप बनाकर भी लिख सकते हैं। उसके जस्ट नीचे आप लिखेंगे दिनांक, और दिनांक में 22 फरवरी 2024 ये हमने लिख दिया है क्योंकि 22 तारीख का पेपर है तो वही से हमने लिख दिया। उसके बाद ये आपको लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, भवदिया या भवदिया, ठीक है, भवदी या भवदिया ये से आप लिख देंगे। उसके जस्ट नीचे लिखेंगे नगर का नाम, अगर आप किस नगर से हैं, किस मोहल्ले से हैं, किस गांव से हैं, उसका नाम आप लिख देंगे। निवासगढ़ क्या है वो आप लिख देंगे, आपका काम हो जाएगा। तो ये हुआ आपका सफाई के लिए एक पत्र नगर पालिका के पास, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं कह सकता हूँ ये दो पत्र आप बिल्कुल तैयार कर लेंगे। इसके बाद अगर आपके पास समय है, ये दोनों तैयार है और उसके बाद भी अगर समय है तो एक और आप तैयार कर सकते हैं, लिपि पद्य हेतु प्रधानाचार्य के पास एक पत्र लिखना होता है, ठीक है। तो मैं कहूँगा अगर तैयार अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो वो भी पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज ये दो भी तैयार कर लेते हैं तो काफ़ी रहेगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। तो आज से हम हिंदी की टॉपिक आपकी तैयार होती है। आज से अब हिंदी की आ, मुझे लगता नहीं कि अब वीडियो आएगा। देखिए फिजिक्स के लिए बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कुछ आ, कह रहे थे, ठीक है, तो उस पर भी जल्दी हम वीडियो लाएंगे, ठीक है। और आपको एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी मिलने वाली है, मुझे लगता है आज नहीं तो कल आपको शाम को मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, कि वो बिग अपडेट क्या है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। अदरवाइज चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि वास्तव में आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।